हेलो एवरीवन, विल्कम टू माई चानल, तुडेज रेसिपी इस धाबा स्टाइल पनी, सो लेट इस स्टार्ट, पहले कडाई लीजिए, गैस अन करिए, उसके गरम होने के बाद उसमें लगभग एक टेबल स्पोन ओईल को आड़ करिए, आप यहाँ पे कोई भी ओईल ले जब आपका जीरा जिटर होने लग जाए, तो आपको इसके अंजर साबुद धनिया आड़ करना है, यह भी अराउंड टू टी स्पून है, और इसके बाद हम अपने अनियन्स को आड़ करेंगे, अगर बड़े अनियन्स हैं तो यू कें टेक लाइक टू और अगर छोटे ह तो आप तीन भी ले सकते हैं, यह फाइनली चॉप नहीं है, थोड़े मेडियम चॉप्ड है, रफली चॉप्ड है और इसको आड़ करने के बाद हमने इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करना है, और फिर इसके बाद मैं इसमें अपने टमेटोस को आड़ करूंगी, इस वो golden brown हो गए हैं अब हम इसमें आड़ करने हैं 4-5 साबुत मिर्ची अगर आपके पास वो नहीं है तो आप red chili flakes का भी इस्तमाल कर सकते हैं जो घर की PCV होती है और फिर इसको अगेन थोगे जर सौटे करना है हमें medium flame पे cook करना है साथी साथ हम इसमें डाल रहे हैं tomatoes जो की 2-3 मै अब हम इन दीनों को जो है अच्छे से सौटे करेंगे और इन अगेन medium flame पे cook होने देंगे जिससे जो हमारे tomatoes हैं वो soft हो जाएं अब मैं इसके इंदर add करने वाली हूं मखाने और बदाम यहां पर में पस काजू नहीं था तो मैं मखानों का इस्तमाल कर रही हूं आप जो यूज करने के पीछे main purpose यही होता है कि हमें इसको जो है rich consistency देनी होती है और जो flavor भी होता है वो बहुत अच्छा आता है जो इसकी gravy बनेगी वो बिल्कुल-बिल्कुल market style जैसी बनेगी अब हम देख सकते हैं यह हमारे cook हो चुके हैं अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी आ तो वो भी आपके लिए easy हो जाएगा तो एक हमें fine paste बनाना है अपनी जो gravy हम बना रहे हैं सबजी की उसके लिए मैंने हापे कोई मसाले आड़ नहीं करें वो मैं सब बाद में ही करूँगी जो हम gravy को cook करेंगे अब यहाँ पर हमारी सारी जो सबजीया है मैं एक mixi jar में डाल रही हूँ यह सारी सबजीयों को मैं एक grind करके smooth paste बना लूँगी अब यह वही कड़ाई है जिसमें मैंने प्यास टेमाटर को पहले भूना था तो यहाँ पर हम ले लेंगे दो टीस्पून अराउंड घी और मसालो में हमारे पास ज्यादा आड करने को कुछ नहीं है आप हल्दी और धन्या पाउडर डाल सकते हो थोड़ा सा बिकास मिल्ची हम अल्रडी उसमें भून चुके हैं तो तो देस नो नीड तो एड चिली फ्लेक्स separately but yes you can use the degi milch for color instead but I don't have it today so I am skipping that but already my tadka is looking really red and rich in color and the reason is I added little bit of जो आप चुकुंदर होता है आपका मैंने वो भी इसमें आड कर दिया था थोड़ा सा घिसके तो आप वो भी डाल सकते हो for color आप अलग से color भी डाल सकते हो but I would not prefer कि आप colors use करें और इसमें थोड़ा सा पानी आड करोगे जो ये fine paste हमने इसमें डाला है भूनने के लिए और पानी के साथ आप इसको थोड़ी देर पकाएंगे 5-10 मिनट्स यहां पे मैंने 2 टी स्पून शुगर आड करा है और 2 टी स्पून ही हम्यां salt आड करेंगे क्योंकि इस सब्जी की खास बात यही है कि यह आपकी salty भी होती है और थोड़ा इसमें शुगरी एफेक्ट भी होता है अब यहां पे मैंने पनीर मसाला आड किया है अगर आपके बस नहीं है तो भी कोई टेंशन नहीं है यू किन स्किप दाट अब कसूरी मेती आड कर रहा है मैंने हाँ पे यह भी अराउंड वन टेबल स्पून है क्योंकि कसूरी मेती से बहुत अच्छा फ्लेवर आजाता है सब्जी में और यहां पे डास क्यूब मैंने आड कर दी है पनीर के और यहां पर मैं अब लास्ट में गरम मसाला डाल रही हूँ जो की लास्ट स्टेप होता है जब हम कोई भी सब्जी बनाते हैं उसका तो यह मिजी सब्जी अल्मोस्ट बनके रेडी है और बस एक दो मिनिट बाद हम इसका जो नौब है गैस का वो टरन ओफ कर देंगे और हम इसकी प्लेटिंग करेंगे और अगर आपको नान या लच्छा पराठा में से कुछ भी बनाना आता है तो आप इसके साथ खाएंगे तो डेफिनेटली यू अगर आपके बच्चे बहुत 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 पसंद आती है बट एक ही प्रॉब्लम है कि यह थोड़ा स्पाइसी बना है तो अगर आपके सब्सक्रांद करें वार आपके बना आपकेक बना आपके बनाना आपके बच्छा घलागा अगरा कि बनाओ यह थो दो प्रॉब्लम के लिए डॉद यह खो जाए अगा तेस्ट पे अच्छा जाएगा और दिया चानल भॉद आट एक पांट्री अजय में आय निवारा पॉ झाल झाल झाल